नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में हर हफ्ते थाना दिवस पर पुलिस स्टेशनों में लगेगा जनता दरबार। बिहार की तरह झारखंड के सभी थानों में प्रत्येक सप्ताह थाना दिवस आयोजित किया जाएगा। इस दिवस पर थानों में जनता दरबार लगेगा, जिसमें जमीन संबंधित मामलों का निपटारा किया जाएगा। अलग अलग जिले में निर्धारित किसी भी दिन थाना दिवस आयोजित किया जा सकता है। राज्य सरकार के आदेश के बाद पुलिस मुख्यालय ने इसे अनिवार्य रूप से लागू करने का आदेश सभी पुलिस अधीक्षकों को दिया है। सबसे बड़ी बात यह है कि थाना दिवस अर्थात जनता दरबार में मामलों के निपटारे के लिए संबंधित थानेदार के अलावा अंचलाधिकारी या अनुमंडल पदाधिकारी भी अनिवार्य रूप से रहेंगे। सरकार के स्तर पर यह पहल इसलिए की गई है कि ग्रामीणों के छोटे मोटे विवाद, जमीन विवाद आदि के लिए कभी थाना, कभी अंचल आदि का चक्कर लगाना नहीं पड़े। ग्रामीणों की शिकायत रहती है कि वे थाना अंचल का चक्कर लगाते रहते हैं, लेकिन अधिकारी से मुलाकात नहीं हो पाती। सरकार ने इसका हल निकालते हुए एक तिथि निर्धारित की है, जहां दोनों ही अधिकारी जनता की सेवा में मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा, भाजपा यह समझ ले कि देश की जनता बदल गई है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शनिवार को नई दिल्ली प्रवास के दौरान आपातकाल को लेकर भाजपा के स्टैंड पर कहा है कि भाजपा क्या कहेगी, क्या करेगी, उसे ही पता है। जनता अब वह नहीं है जो उन्हें लगता है कि हर चीज़ पैसे से खरीदा जा सकती है। यह समझ ले कि जनता अब बदल चुकी है। हेमंत ने कहा कि इस लोकतंत्र और देश की यही खूबसूरती है कि लोग काफ़ी संवेदनशील होते हैं और वे बर्दाश्त करने की भी क्षमता रखते हैं। जब समय की धारा सिर के ऊपर से गुजरने लगती है तो परिणाम भी दिखने लगते हैं। Hemant Soren और उनकी पत्नी सह विधायक कल्पना सोरेन ने शनिवार को दिल्ली में कांग्रेस नेत्री सोनिया गांधी से भी उनके आवास पर जाकर मुलाकात की। सोनिया गांधी से मिलने के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल और सांसद संजय सिंह से भी उन्होंने मुलाकात की है। निकाय चुनाव पर दो हफ्ते में निर्णय ले सरकार कोर्ट। झारखंड में शहरी निकाय का चुनाव नहीं कराए जाने पर झारखंड हाईकोर्ट ने नाराजगी जताई है। पूर्व पार्षद रोशनी खलखो की अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने सरकार को दो सप्ताह में चुनाव पर निर्णय लेने का निर्देश दिया है। जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने मामले में अगली सुनवाई की तिथि दो सप्ताह बाद निर्धारित की। इस दौरान अदालत ने मौखिक टिप्पणी की है कि चार वर्षों तक निकाय चुनाव नहीं कराया जाना लोकतंत्र की हत्या ही तो है। हाई कोर्ट ने 4 जनवरी 2024 को सरकार को तीन सप्ताह में निकाय चुनाव कराने का निर्देश दिया था। तब अदालत ने कहा था कि समय पर चुनाव नहीं कराना और चुनाव रोकना लोकतांत्रिक व्यवस्था को खत्म करने जैसा है। यह संवैधानिक प्रावधानों के विपरीत भी है। वहीं ट्रिपल टेस्ट की आड़ में समय पर नगर निकाय का चुनाव नहीं कराना उचित नहीं है। संविधान का अनुच्छेद 243 स्पष्ट करता है कि चुनाव समय पर कराना अनिवार्य है।
राष्ट्रपति संविधान हत्या दिवस मनाने की अधिसूचना रद्द करे जेएमएम। हर वर्ष 25 जून को संविधान हत्या दिवस मनाने के केंद्र के फैसले का झामुमो ने कड़ा विरोध किया है। पार्टी का कहना है कि जिस संविधान को हम पूजते हैं, भाजपा उसी संविधान की हत्या करना चाहती है। लोकसभा चुनाव से पहले 400 सीट लाने की बात कर भाजपा पहले संविधान बदलना चाह रही थी, अब हत्या की बात। राष्ट्रपति से मांग है कि केंद्र की इस असंवैधानिक अधिसूचना को वह रद्द करे। झामुमो के केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने शनिवार को पार्टी मुख्यालय में प्रेस वार्ता कर कहा है कि उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ इकहत्तर युद्ध के दौरान भी आपातकाल लगा था। जिस संविधान की हत्या भाजपा करना चाहती है, उसी के अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ का उपयोग कर उसने कई बार राष्ट्रपति शासन लगाया। यह भी एक तरह से आपातकाल ही था। संविधान और लोकतंत्र की हत्या की पहली मुहर 25 मई 2014 को लगी थी, जब नरेंद्र मोदी ने देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। उस दिन के बाद से हर दिन भाजपा संविधान की हत्या कर रही है। Jharkhand में कल से बारिश में आएगी कमी। राज्य में सोमवार से मानसून सीजन की गतिविधि में कमी आएगी। इस क्रम में कई स्थान पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। ऐसी स्थिति आने वाले चार से पाँच दिन तक बनी रहेगी। इस दौरान मानसून कमजोर रहेगा। इधर शनिवार को लातेहार में सबसे ज़्यादा इकहत्तर पॉइंट जीरो मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा गोड्डा में बत्तीस पॉइंट पाँच एवं जामताड़ा में बारह पॉइंट पाँच मिलीमीटर बारिश हुई है। वहीं सरायकेला खरसावां में सबसे ज़्यादा गर्म रहा। सरायकेला में अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट पाँच रहा। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक पिछले एक जून से तेरह जुलाई तक राज्य में सामान्य वर्षपात तीन सौ सोलह पॉइंट सात मिलीमीटर की तुलना में वास्तविक वर्षपात एक सौ इकसठ पॉइंट नौ मिलीमीटर कम हुई है। ड्रॉप आउट बच्चों को स्कूल लाने में एनजीओ से सहयोग लेगी सरकार। Jharkhand के आउट ऑफ स्कूल और ड्रॉप आउट बच्चों को शिक्षित बनाने और मुख्य धारा से जोड़ने के लिए राज्य सरकार स्वयंसेवी संस्थाओं एनजीओ का सहयोग लेगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सोमवार को इच्छुक एनजीओ की Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद में बैठक बुलाई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद आउट ऑफ स्कूल और ड्रॉप आउट हो चुके तीन से अठारह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को विद्यालय से जोड़ने का लगातार प्रयास कर रहा है। आउट ऑफ स्कूल बच्चों को पुनः विद्यालय में लाने और उन्हें मुख्य धारा से जोड़ने के लिए स्वयंसेवी संस्थाओं से गैर वित्तीय आधार पर सहयोग लेने के लिए स्वयंसेवी संस्थाओं का पैनल को तैयार किया जाएगा। जिन संस्थाओं का चयन होगा उनसे विभिन्न गतिविधियों जैसे नुक्कड़ नाटक, प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के अनुपालन का लगातार अनुश्रवण, बच्चों को ट्रांजिशन, टोला भ्रमण, भारत सरकार के प्रबंध पोर्टल पर डाटा वर्क, एनआईओएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन में सहयोग लिया जाएगा।
मांडर में चौदह सौ अड़सठ किसानों को छप्पन लाख के चेक बांटे। प्रखंड मुख्यालय में ओलावृष्टि और तूफान से प्रभावित चौदह सौ अड़सठ किसानों के बीच छप्पन लाख रुपए के सांकेतिक चेक बांटे गए हैं। कृषि, पशुपालन, सहकारिता एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा किसान गोष्ठी सह फसल क्षतिपूर्ति राशि वितरण समारोह का आयोजन किया गया था। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि विधायक शिल्पी नेहा तिर्की कहा है कि वज्रपात और सड़क दुर्घटना में हुई लोगों की मौत दुखद है। ऐसी घटनाओं से बचाव के साथ पीड़ित परिवारों को राहत देने से प्रभावित परिवारों को मदद मिलेगी। वहीं वज्रपात से दो मृतकों के परिजनों के बीच चार चार लाख रुपए और सड़क दुर्घटना में मृत चार लाभुकों के बीच एक एक लाख रुपए की मुआवजा राशि का विधायक ने चेक वितरण किया है। कार्यक्रम में बीडीओ मनोरंजन कुमार, उप प्रमुख अमानत अंसारी सहित अन्य मौजूद थे। पॉलिटेक्निक में नामांकन के लिए काउंसलिंग पंद्रह से। राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी पॉलिटेक्निक एवं डिप्लोमा संस्थानों में नामांकन के लिए काउंसलिंग पंद्रह जुलाई से शुरू होगी। इसमें Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा आयोजित परीक्षा के परिणाम में पॉजिटिव अंक लाने वाले अभ्यर्थी शामिल हो सकेंगे। पार्षद ने शनिवार को तीनों काउंसलिंग की तिथियाँ घोषित कर दी है। परिषद के अनुसार काउंसलिंग ऑनलाइन परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए लिंक के आधार पर होगी। इसके तहत पहली काउंसलिंग के रूप में ऑनलाइन निबंधन एवं संस्थान व सीटों के विकल्प चुनने की प्रक्रिया 15 जुलाई से 21 जुलाई को होगी। गिरिडीह की कारा अधीक्षक को मिली जान से मारने की धमकी। Jharkhand पुलिस की आतंकवाद निरोधक दस्ता ने अमन साहू गैंग से जुड़े चार अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। इन पर केंद्रीय कारा गिरिडीह की कारा अधीक्षक हिमानी प्रिया को इंटरनेट व व्हाट्सएप कॉल पर जान से मारने की धमकी देने का आरोप है। अपराधियों ने इन्हें जान से मारने व उनके देवघर में रह रहे परिवार के सदस्यों को नुकसान पहुंचाने की धमकी दी थी। इस मामले में गिरिडीह मुफस्सिल थाने में 5 जुलाई 2024 को प्राथमिकी दर्ज हुई थी। इसी केस में एटीएस ने छानबीन के बाद चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जमशेदपुर में 40 योजनाओं का शिलान्यास मंत्री। जमशेदपुर पश्चिमी के विधायक सह Jharkhand के स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने शनिवार को 40 योजनाओं का शिलान्यास किया है। इन योजनाओं की कुल प्राकलित राशि पाँच पॉइंट आठ एक करोड़ रुपए है। बता दें, जमशेदपुर पश्चिमी विधानसभा क्षेत्र में क्रियान्वित होने वाली 40 योजनाएँ नगर विकास एवं आवास की विभाग द्वारा अमृत बीस की निधि से विभिन्न योजनाएँ शामिल है। नागरिक सुविधा से जुड़ी पंद्रह योजनाओं पर दो पॉइंट दो पाँच करोड़, सड़क परिवहन मद की चौबीस योजनाओं पर दो पॉइंट आठ सात करोड़ तथा अमृत बीस मदद की योजना पर सड़सठ पॉइंट आठ जीरो लाख खर्च होंगे। धन्यवाद।